Namaskar Doston, एक तरफ madhya pradesh में वोटिंग जारी है, वोटिंग चल रही है और दूसरी तरफ Shivraj Singh Chauhan का नया बंगला धोया जाने लगा है। Shivraj Singh Chauhan के नए घर में साफ सफाई की जाने लगी है। शिवराज सिंह जिस मुख्यमंत्री वाले बंगले पर रहते थे उससे अलग एक दूसरा जो बंगला है, जो दो बंगलों को जोड़कर बनाया गया है, उसमें साफ सफाई, रंग रोगन, झाड़ू पोछा, मकड़ी का जाला छुड़ाना छुड़ोना सब चालू हो गया है, उसको साफ किया जाने लगा है। और इंटरनेट पर, सोशल मीडिया पर यह खबर बहुत ज़बरदस्त तरीके से वायरल है। भोपाल से यह खबर बहुत ज़बरदस्त तरीके से वायरल है कि मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan को आने वाले भविष्य का पता चल गया है, जिस, जिसकी वजह से भोपाल में वो दूसरी जगह शिफ्ट होने का अपना इंतजाम जो है वो करने लगे हैं। ये देखिए, एक अखबार लिखता है। अच्छा, इससे पहले हम आपको ये तस्वीरें दिखा दें। तस्वीर देखिए, तस्वीर नंबर एक, ये तस्वीर नंबर एक है और ये तस्वीर नंबर दो है। तस्वीर नंबर एक में देखिए, बाहर दो गाड़ियां खड़ी हुई हैं, पानी से सारा कुछ तरबतर है, अंदर से पानी इस बगल गेट के अंदर से निकल निकल कर आ रहा है। दिवाली पर लगी हुई लड़ें यहाँ पर लगी हुई हैं और इधर से रंग रोगन के लिए कुछ ढका वका गया है हरे पर्दे से। ये तस्वीर नंबर दो है, यहाँ पर देखिए गेट अच्छी तरीके से दिखाई दे रहा है और ये Shivraj Singh Chauhan का नया बंगला, नया घर बताया जा रहा है। कहा जा रहा है कि ये इस घर में Shivraj Singh Chauhan तब आकर रहेंगे जब उनको, उनको मुख्यमंत्री पद से हटना पड़ेगा। चाहे तो narendra modi, दोनों सूरतों में उनको हटना ही पड़ेगा, चाहे bjp जीते, चाहे, चाहे bjp अप जाए जीते और चाहे bjp हारे, दोनों ही सूरतों में Shivraj Singh Chauhan को मुख्यमंत्री पद तो त्यागना पड़ेगा। ये सारे जो जानकार हैं, पॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं, वो कह रहे हैं क्योंकि मोदी जिस तरीके से इनको किनारे लगा रहे हैं, किनारे कर रहे हैं, उस तरीके से इनका सत्ता में टिका रहना या मुख्यमंत्री के पद पर टिका रहना संभव नहीं है। तो इनका ये घर है और ये इस घर की तस्वीर दूसरे वाले घर की बहुत ज़्यादा वायरल है। इसकी थोड़ी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ। ये जो दूसरा घर है, ये बंगला जो है रिंग रोड नंबर एक बताया जा रहा है और ये दो बंगलों को जोड़कर बनाया गया है। इस पर शासन ने दो करोड़ रुपए से अधिक खर्च किया है। ये बंगला Shivraj Singh Chauhan के नाम पर अलॉटेड है। जानकारों का कहना है कि सीएम शिवराज पद से हटने के बाद इसी बंगले में शिफ्ट होंगे। चूंकि उन्हें हार का आभास पहले से था, इसलिए अपने रहने की तैयारी कर ली है। तो देखिए दोस्तों, एक तरफ वोटिंग हो रही है, वोट पड़ रहे हैं, वहां के कुछ लोकल अखबार की कटिंग है वो निकाली। हम संवत अखबार है वहां का, क्योंकि हम जो कुछ कहते हैं कुछ भी हवा में नहीं कहते हैं। हम संवत अखबार के हवाले से खबर है कि मतदान से पहले ही क्या बोरिया बिस्तर समेटने लगे शिवराज, बंगले की तस्वीरें जारी कर कांग्रेस ने बोला हमला है। ये अखबार लिखता है, उसके नीचे इसकी डिटेल लिखता है जो हमने आपको बताई। देखिए अंदर डिटेल में क्या लिखता है, madhya pradesh विधानसभा चुनाव के लिए वोटिंग शुरू होने में अब कुछ ही घंटे शेष हैं, यानी कि आज एक दिन पहले शेष हैं। चुनाव पूर्व भारी एंटी इनकम्बेंसी से जूझ रही भाजपा द्वारा लोगों को लुभाने के तरह तरह के हटकंगे हथकंडे अपनाए गए। हालांकि भाजपा सरकार के खिलाफ लोगों में नाराजगी कम नहीं हुई। आलम यह है कि भाजपा नेता दबी जुबान में कहने लगे हैं कि शिवराज सरकार की विदाई की बेला आ गई है। इसी बीच कमलनाथ के मीडिया प्रभारी सलाहकार पीयूष बबेले ने एक ट्वीट कर प्रदेश की सियासत गर्मा दी है। अब वो ट्वीट क्या है वो भी आपको देखना चाहिए। वो ट्वीट हमने आपके लिए निकाला है। ये पीयूष बबेले हैं, ये कमलनाथ के मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं। लिखते हैं कि राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता होने के बावजूद शिवराज जी की दूरदर्शिता का कायल होना पड़ेगा। मतदान से पहले उन्होंने अपना नया बंगला तैयार कर लिया है। ये बंगला सीएम हाउस से काफी दूर है और इसे पूर्व भाजपा अध्यक्ष एवं नंद कुमार चौहान के बंगले से मर्ज करके बनाया गया है। करीब दो साल से काम चल रहा था, मतदान से ठीक पहले कंप्लीट हुआ है। मतगणना के बाद गृह प्रवेश करना आसान होगा। यही असली एग्जिट पोल है, ये पीयूष बबेले का कहना है। और उन्होंने इस बंगले का एक वीडियो जारी किया है और वीडियो में ये दिखाया है कि बंगला कैसा है। एक और ट्वीट है कांग्रेस का ही है, रागिनी नायक का है, वो भी आपको देखना चाहिए। देखिए इसमें क्या है कि वीडियो, ये वीडियो शिवराज सिंह के नए बंगले का है। तीन दिसंबर के बाद सीएम हाउस से निकाले जाने की तैयारी में पूर्व भाजपा अध्यक्ष नंद कुमार चौहान के बंगले के साथ वाले बंगले को मिलाकर शिवराज जी ने नया घर तैयार कर लिया है। मतदान से ठीक पहले कंस्ट्रक्शन कंप्लीट, यही एग्जिट पोल सबसे सटीक, ये रागिनी नायक हैं वो लिखती हैं। तो अब मसला ये है कि ये जो कांग्रेस की तरफ से बताया जा रहा है, दिखाया जा रहा है, इसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अभी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। लेकिन ये कहा जा रहा है कि Shivraj Singh Chauhan का ही घर है और उनके लिए बनाया गया है। लेकिन ये बात तो एकदम सही है, सौ फीसदी सच है कि Shivraj Singh Chauhan सीएम वाले बंगले से तो निकलेंगे, अभी तक की जो पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स का कहना है, मानना है, क्योंकि दोनों ही सूरतों में Shivraj Singh Chauhan मुख्यमंत्री नहीं रह सकते, चाहे बीजेपी जीते चाहे बीजेपी हारे या कांग्रेस जीते, उस सूरत में भी नहीं रह सकते, क्योंकि Shivraj Singh Chauhan का पत्ता साफ होना इस बार तय माना जा रहा है, क्योंकि narendra modi ने Shivraj Singh Chauhan को बहुत कायदे से, जड़ से इग्नोर किया है। जड़ से Shivraj Singh Chauhan का पत्ता काटने की तैयारी है और Shivraj Singh Chauhan को कहीं भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, शिव, शाह की तरफ से, मोदी की तरफ से, दिल्ली की पार्टी आला कमान की तरफ से कहीं भी इनको सीएम फेस प्रोजेक्ट नहीं किया गया। मोदी ने खुलकर कह दिया है कि कमल के निशान पर वो चुनाव लड़ रहे हैं, ना कि शिवराज के नाम पर, ना ही शिवराज के 18 साल के शासन के नाम पर। narendra modi कांग्रेस की बुराई करके चुनाव लड़ रहे हैं। कांग्रेस ने कब जमाने में जो भी किया होगा उसकी बात करके चुनाव लड़ रहे हैं। खैर फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और अगर इस खबर के बारे में और कुछ अपडेट निकल कर आएगा, क्योंकि अभी जो अपडेट आया है वो अपडेट इतना ही आया है जितना हमने आपको बताया है, और हम ulta chasma uc पर कोई भी फर्जी खबर, फेक खबर, उल जलूल की खबर हम आपको बताते नहीं, दिखाते नहीं। जितना सच आता है उतना सच हम आपको दिखा देते हैं, बता देते हैं। इस वीडियो में इतना ही। ulta chasma uc के यूट्यूब चैनल पर वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब करिए, Facebook पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करिए। नमस्कार।